intelligence bureau की तरफ से एक Technical पोस्ट आया है जो आता है under ministry of home affairs. यहाँ पे आप नाम देख सकते हो पोस्ट का, junior intelligence officer grade two, जो Technical एग्जाम है। यहाँ पे हम लोग देखते हैं एक एक करके डिस्क्रिप्शन ऑफ द पोस्ट क्या क्या होते हैं। ग्रुप सी यहाँ पे पोस्ट है और इसका जो नाम है वो है J I O two technical, group C non gazetted post है। लेवल फोर का यहाँ पे पेमेंट रहेगा और बेसिक आपका स्टार्ट रहेगा, बेसिक सैलरी रहेगा twenty five thousand five hundred, उसके ऊपर आपको सारे अलाउंसेस मिलेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो मिलते हैं वो। उसके साथ साथ एडिशनल आपको स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस आपको ट्वेंटी परसेंट मिलेगा बेसिक सैलरी के। उसके बाद आप देखते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज कितना है, बहुत नम-, बहुत बड़ी वैकेंसी आई है यहाँ पे, टोटल सेवन नाइन्टी सेवन है, अप्रोक्सीमेटली आठ सौ पोस्ट है यहाँ पे, जिसमें से अनरिजर्व थ्री ट्वेंटी फाइव है, E W S seventy nine, O B C two hundred and fifteen, S C के लिए one hundred and nineteen and S T के लिए फिफ्टी नाइन पोस्ट है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पे इन्होंने मांगा है diploma इन इंजीनियरिंग, यहाँ पे फील्ड दिया है electronics, electronics and telecommunication, electronics and communication, electrical and electronics, information technology, computer science और कंप्यूटर इंजीनियरिंग और कंप्यूटर एप्लीकेशन। तो इसमें diploma रहेगा तो भी चलेगा, एक्सपीरियंस कोई भी मांगा नहीं है। बैचलर्स degree, इसके अलावा आपके पास अगर बैचलर्स degree इन साइंस है विद इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर कंप्यूटर साइंस या फिर फिजिक्स या फिर मैथमेटिक्स में अगर आपके पास बैचलर्स degree है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। Bachelors degree in computer application भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट है स्टार्टिंग एटीन ईयर से लेके ट्वेंटी सेवन ईयर तक, और आज आपको जो कोई भी एज रिलैक्सेशन मिलते हैं रिजर्वेशन में वो सारे चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। एडिशनल यहाँ पे नोट है, ध्यान देना कि ये ऑपरेशनल पोस्ट होने वाला है, तो इसलिए पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे कोई भी रिजर्वेशन नहीं है। तो उन्हें स्पेसिफिकली कहा भी है कि they do not need to apply, तो पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई ना करें। इसका जो एंडिंग डेट है वो ट्वेंटी थर्ड जून है, तो इसके पहले तक आपका जो कोई भी, अ, एक इसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट होना चाहिए। आपके हाथ में वो degree सर्टिफिकेट या फिर diploma सर्टिफिकेट है वो आपके हाथ में होना चाहिए। उसके बाद आपके पास mandatory induction training of the at least two weeks ये होना चाहिए, यानी कि इन्होंने कहा है successful completion of the mandatory induction training of at least two weeks duration is a prerequisite for the completion of the probation, यानी कि वो सिलेक्शन होने के बाद वाली सारी चीज़ें हैं। अभी क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो हम लोग देखते हैं। आपका जो पोस्टिंग है वो ऑल ओवर द इंडिया कहीं पे भी हो सकता है, तो जो ऑल ओवर द इंडिया कहीं पे भी जा सकते हैं वही स्टूडेंट्स केवल अप्लाई करें। आपको सिटी सिलेक्ट करने के लिए टोटल फाइव ऑप्शंस मिलेंगे। ऑप्शन, अ, फॉर्म फिलअप प्रोसेस में आपको मिलेंगे। बहुत सारे सिटीज़ है, आप पूरे ऑल ओवर द इंडिया यहाँ पे आप देख सकते हो। टोटल वन फोर्टी फाइव इन्होंने यहाँ पे, अ, दिया है, अ, टोटल नंबर ऑफ सिटीज़। तो आपको ये अगर पीडीएफ है, अगर आपको सिटीज़ वगैरह देखना है तो पीडीएफ की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप अच्छे से आराम से देख लेना। एग्जामिनेशन देखते हैं क्या क्या होता है। टोटल थ्री टाइम्स में आपका जो एग्जाम है वो होने वाला है। फर्स्ट, अ, फर्स्ट जो राउंड रहेगा वहाँ पे आपका ऑनलाइन एग्जाम रहेगा जिसमें टोटल हंड्रेड एमसीक्यूज रहेंगे, जिसमें से जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है वो जनरल मेंटल एबिलिटी है, यानी कि रीजनिंग एप्टीट्यूड पे आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और जो रिमेनिंग सेवेंटी फाइव परसेंट है वो आपके डोमेन से रिलेटेड यहाँ पे पूछा जाएगा, combination of the subject as per the essential qualification. Negative marking रहेगा आपका यहाँ पे वन फोर्थ निगेटिव मार्किंग रहेगा। हंड्रेड मार्क्स का पेपर है और दो, दो घंटा आपको टोटल टाइम दिया जाएगा। उसके बाद स्किल टेस्ट है टीयर टू में, और उसके बाद रहेगा आपका इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट, दोनों के लिए भी वेटेज है। यहाँ पे thirty marks and twenty marks, यानी कि टोटल वन फिफ्टी मार्क्स में से आपका सिलेक्शन होगा। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि जो कोई भी फर्स्ट राउंड से लेकर सेकंड राउंड के लिए स्टूडेंट सिलेक्ट किए जाएंगे टीयर वन से टीयर टू के लिए, five times of the number of vacancy, यानी वन इज टू फाइव के रेशियो में आपको कॉल किया जाएगा। यानी कि अगर टोटल एट हंड्रेड हम लोग राउंड फिगर कंसिडर करेंगे तो टोटल फोर थाउजेंड स्टूडेंट्स को यहाँ पे कॉल किया जाएगा टीयर टू के लिए। अप्रोक्सीमेटली बता रहा हूँ। आपको जो फाइनल सिलेक्शन रहेगा वो combined performance in tier one, tier two and tier three exam, यानी कि तीनों के तीनों बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, कोई भी सिर्फ पासिंग वाला यहाँ पे नहीं है। डेट यहाँ पे आज का ही है, यानी कि थर्ड जून से ये स्टार्ट हो गया। आपके पास अप्रोक्सीमेटली टोटल तीन हफ्ते का समय है। ट्वेंटी थर्ड जून तक आप यहाँ पे फॉर्म है वो फिलअप कर सकते हैं। लास्ट डेट तक मत रुकना। ऑनलाइन का पेमेंट मेथड है वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे इन डिटेल में देख सकते हो। जनरल इंस्ट्रक्शन भी क्या क्या है आराम से पढ़ लेना, अपने पास अभी बहुत टाइम है, तीन हफ्ते का टाइम है। तो पीडीएफ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर मैं टेलीग्राम के ग्रुप पे भी अपने अपलोड कर दूंगा। अभी आगे बढ़ते हैं, फॉर फीस कितना रहेगा एग्जामिनेशन का, तो यहाँ पे इन्होंने दिया है एग्जामिनेशन फीस करके फिफ्टी रुपीज़ एग्जामिनेशन फ़ी है, और उसका सेकेंड पार्ट है कि रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्जेस, तो ये है टोटल फोर फिफ्टी रुपीज़। यहाँ पे इन्होंने क्या कहा है, ऑल कैंडिडेट्स को ये जो रिक्रूटमेंट प्रोसेसिंग चार्जेस है, यानी कि जो टोटल फोर फिफ्टी रुपीज़ है, ये आपको फ़ी पे करना ही करना है सभी कैटेगरीज के लिए। और जो male candidates of unreserved EWS और ओबीसी कैटेगरीज के हैं उनको एडिशनल फिफ्टी रुपीज़ है वो पे करना है, यानी कि टोटल फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको यहाँ पे पे करना है। मोड ऑफ पेमेंट आपको सारे ऑनलाइन वगैरह भी यहाँ से मिल जाएंगे। कुछ जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह है आप देख लेना पीडीएफ में, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। इन डिटेल में इन्होंने क्लियर कट मेंशन किया है। कुछ अगर सर्टिफिकेट से रिलेटेड आपको उसका एक्चुअल में डेटा या फिर उसका कैसे आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना है अगर आपको चाहिए उसका, तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा नीचे अगर आप जाएंगे पीडीएफ के, ठीक है। तो इसके अलावा अगर आपको कुछ डाउट है आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो, या फिर टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर देना। और ऐसे ही job updates के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं हम नेक्स्ट जॉब अपडेट के साथ।